हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई चैनल अगेन, आज मैं आप लोगों के साथ सेर करने के लिए लाई हूँ पिज्जा बनाने की रेसिपी, तो स्टार्ट करते हैं आज की इस रेसिपी को तिज्जा बनाने के लिए सबसे पहले हमने इस्ट लिया और साथ ग्राम के लगभग इसे एक बॉल में रख लिया है और इसमें वन स्पून सूगर डाल लेते हैं और उसके बाद गुरूना पानी इसमें डाल लिया और इसे थोड़ी देर छोड़ देंगे ऐसे ही अब लिया है और डो हमको बहुत टाइट नहीं बलकि गीला गीला बनाना है तो हम यहां पर दो तयार कर लेते हैं और पानी से इसे हम गूल लेंगे तो बिल्कुल गीला गीला सा डो तयार करना है इससे बनाने के लिए हमने यहां पर लिया है थोड़ा सा ओईल जब हमने पानी स इसको तयार कर लिया है तो अब इसमें हम ओईल लगा के इसे गोल लेंगे और अच्छे से डो तयार कर लेंगे डो हमने तयार किया और अब हम इसको एक दुसरी वर्तन में रख लेंगे जिस बरतन में हमें ये रखना है उसमें हम पहले थोड़ा सा ओईल लगा लेते हैं यहाँ पर हमने ओईल लिया और इसमें लगा लेंगे और यहाँ पर हम इस डो को रख देंगे 40 मिनट के लिए गो 40 मिनट हो गई हैं डो हमारा अच्छे से तैयार है इसको ले लेते हैं हमें इसा प्लेट में और फोड़ासा आचा डालेंगे अच्छे से इसे बना लेंगे आचा डाल लिया है और देखे 6 जाली बनी है हमारे डो मैं 40 मिलबाद अच्छे से जाली **** अब यहांपर हम कुझ तनी पिज्जा बनाने हैं उतने हम लोई बनाएंगे यहां पर जो हमारा डो है इससे हम दो पिज्जा बनाएंगे तो इसे डूट में ऐसे काड लेते हैं और पिज्जा बनाने के लिए अच्छे से लोई बना लेंगे और आठा लगा लेंगे हाथ में अब इसको हम बेल लेंगे अच्छे से लोई को क्र लेते हैं ! रीप बेल से पर लेको都 करने, भी दया और ज़ीन ते ओर बेल की बहीं हमें तो यहां पर हमने यह पेल के तयार कर लिया है और इसे हम जिस प्लेट में हमें बनाना है तो उसमें इसको रख लेंगे इस प्लेट में ही हम पिज्जा तयार करेंगे तो यहां पर हमने प्लेट में ओईल लगाया और इसे अच्छे से पहला के तयार कर लिया है तो ये हमारा पिज्जा बेज बन कर तयार हुआ बेज तयार हुने के बाद हम फौक की सहायता से इसमें होल कर लेंगे ये फूले नहीं इसलिए हम इसमें ये होल करते हैं तो इसमें सारी में हम फटा फट से होल कर लेंगे पिजा सोस लगा लेते हैं बेस में और थोड़ा सा ज़्यादा और अच्छे से इससे कर लेंगे इससे कवर तो पिजा सोस लगा लिया है अब यहाँ पर हम डाल लेंगे चीज मौज़ला चीज का ही यूज करेंगे फिजा बनाने के लिए मौज़ला चीज का ही यूज किया जाता है तो यहां पर फटाफट से चीज डाल लेते हैं चीज हमने डाल लिया है अब यहां पर हमने कैप्सिकम ली है औरेंज कलर में रेड कलर में और ग्रीन कलर में और साथ में लिया है टमाटर तो इन्हें इसमें लगा लेते हैं तो फटा फट से हम सारे केप्सिकम इसमें लगा लेंगे यह हमने सब लगा लिये हैं अब इसके उपा से फिर से हम चीज डाल लेंगे तो चीज से इसको कवर कर लिया है और हमारा यहां पर पिज्जा विल्कुल तैयार है कुख होने के लिए पिज्जा विल्कुल तैयार है तो हमने गैस पर कड़ाई रखी है और यहां पर आप कड़ाई के वीतमे स्टैंड लगा सकते हैं या कोई कटोला रख सकते हैं हमने भी ऐसी किया और पिज्जा कढ़ाई गरम हो गई है पिज्जा इसमें रख दिया कुखोने के लिए और उपर से थाले से ठख लिया है अब यहाँ पर हम पिज्जा को कुखोने के लिए छोड़ देते हैं और जो दूसरा हमने लोई रखी है टेहना उस्ता बैल कर उख लोग और नोसे बेल कर टेयापर तो प्वहता भट से इसे भी हमम की लोई बनाई और वैसे भी एजयskीश में च्या खेट और रगा लिया है खूप सारा सौस यहां पर तो अब इसमें चीज डाल ली उपर से तो इसमें भी हम अब लगा लेंगे उपर से सब्जियां यहां पर हमने टमाटर प्याज और पनीर से बनाना है तो यहां पर हम टमाटर लगा लेते हैं और थोड़ा सा पनीर लगा लेंगे और थोड़ा लगा लेते हैं प्याज तो यहां पर हमने भी इसको सब्जियों से कवर कर दिया है खुप सारी सब्जियां लगा ली है अब इसमें उपर से डाल लेते हैं चीज और यहां पर 15-20 मिनिट हो गए है यह पिज्जा हमारा बन कर तयार हो गया है मेडियम फ्लेम में तो यह कुक है अब इसे निकाल लेते हैं और जो पिज्जा हमने अभी किया है तयार उसे इसमें रख लेंगे यह रख लिया और ठाल इसे कवर कर लेते हैं तो एक पिज्जा हमारा बन कर हो गया है तयार तो फैंसे वीडियो को विल्कुल भी स्किप मत किजिए तो अब इसे हम काट लेते हैं तो घर पर ही हमने पिज्जा बना कर तयार कर लिया है और इसे काट लिया यह हमारा पिज्जा बन कर तयार हो गया है तो फैंस आप भी बनाईए घर पर पिज्जा मिंटों में ही तैयार हो जाता है लास्ट वीडियो में मैंने पिज्जा सौस की रेसिपी डाली है आप चाहें तो उसे भी वहाँ देख सकते हैं और अगर आपको मेरी वीडियो जाती है पसंद तो प्लीज किजिए कर लाइक अपनी फैंस में सेयर और मेरी चैनल को सब्सक्राइब तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ बाई बाई